फ्रेंड्स, आज इस video में मैं आप लोगों को जेड प्लांट के बारे में सारी जानकारी दूंगी। बताऊंगी कि इस पौधे को कब कब किस किस तरीके से लगाया जा सकता है और कौन सी इसको फर्टिलाइज़र दी जा सकती है जिससे कि यह पौधा हमेशा हरा भरा और घना बना रहे। इसके अलावा कभी-कभी पौधे पर से पत्तियां अचानक से पीली होकर क्यों गिरने लगती हैं तथा पौधा हमारा अचानक से ग्रोथ को क्यों रोक देता है, तो इन सब प्रॉब्लम्स का क्या हल हो सकता है उसको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करूंगी। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, जेड प्लांट एक इंडोर और आउटडोर दोनों ही तरीके का एक बहुत ही खूबसूरत सा पौधा है जिसकी की पत्तियां छोटी-छोटी हरी और काफ़ी मोटी होती हैं और इस पौधे को क्रासुला के नाम से भी जाना जाता है। ये पौधा एक सकुलेंट पौधा है और इसका जो बोटेनिकल नेम होता है वो क्रासुला ओवाटा है। पत्तियों वाला ये पौधा काफ़ी शुभ पौधा माना जाता है। इस पौधे की खासियत होती है, वैसे तो इसको ज़्यादा धूप में नहीं रखा जाता है, लेकिन अगर ये पौधा धूप में रखा जाता है तो इसकी पत्तियों के किनारे लाल रंग के हो जाते हैं। ये पौधा कई सालों तक चलता है और जेड प्लांट की देखभाल करना तथा इसको लगाना बहुत ही आसान होता है। फ्रेंड्स, ये पत्तियों से और कटिंग से दोनों ही तरीकों से बहुत आराम से हर तरीके की मिट्टी में ग्रो हो जाता है। चलिए अब देखते हैं कि किस तरीके की मिट्टी में अगर हम अपने जेड प्लांट को लगाते हैं तो हमारा पौधा अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है। तो फ्रेंड्स, इस पौधे को जब भी आप लगाएं तो साधारण मिट्टी में ना लगाएं, क्योंकि ये एक सकुलेंट प्लांट है और जितने भी हमारे सकुलेंट प्लांट होते हैं उनको बालू वाली मिट्टी काफ़ी पसंद होती है। तो इसके लिए आप 50% गार्डन की सॉइल ले लें और उसमें आप 25% रिवर सैंड यानी कि बालू को मिला लें और 25 ही परसेंट आप उसमें गोबर की अच्छी खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट खाद को मिला लें और इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिलाकर गमले में जिसमें भी आप पौधा लगा रहे हैं उसमें भर के अपने पौधे को आप लगा दें। जेड प्लांट के लिए अगर धूप की बात करें तो फ्रेंड्स, इस पौधे को कम से कम 3 से 5 घंटे की धूप चाहिए होती है, लेकिन जब गर्मी की तेज़ धूप होती है तब इसकी पत्तियां उस गर्मी से झुलसने लगती हैं। इसलिए जेड प्लांट को हमेशा ऐसी जगह पर रखें जहां सुबह और शाम की कुछ घंटों की धूप इस पौधे को मिलती रहे। इसके बाद जेड प्लांट को पानी कब और किस तरीके से देना चाहिए, तो फ्रेंड्स, जेड प्लांट के पौधे को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इस पौधे को आप पानी तभी दें जब इस पौधे के गमले की मिट्टी सूखी हुई हो। और इस पौधे को पानी किस तरीके से दें तो उसके लिए पौधे के पर कभी ऊपर से पानी मत दें, क्योंकि इसकी पत्तियों के गलने का चांस बढ़ जाता है। तो जब भी आप पानी दें तो गमले में किनारे से पानी दें।
अब बात करते हैं कि कभी-कभी जेट प्लांट के पौधे की पत्तियाँ पीली होकर नीचे अचानक से क्यों गिरने लगती हैं। तो फ्रेंड्स, उसकी दो वजह हो सकती है। पहली वजह होती है कि इस पौधे के पास फर्टिलाइज़र की कमी हो और दूसरी वजह इसकी होती है कि आपने अपने पौधे को ज़्यादा पानी दे दिया है, जिसकी वजह से पौधे की पत्तियाँ पीली होकर नीचे गिरने लगी हैं, क्योंकि इस पौधे की पत्तियों में अपने आप ही पहले से ही वाटर प्रेजेंट होता है। अब लास्ट में बता देती हूँ कि अपने जेट प्लांट को कौन सी खाद अगर देते हैं तो हमारा पौधा काफ़ी हरा भरा बना रहता है। तो फ्रेंड्स, इसको दो दो महीने के अंतर पे खाद देना होता है। तो पहली खाद के रूप में वर्मी कंपोस्ट है और दूसरी खाद के रूप में सीवीड फर्टिलाइज़र है। तो फ्रेंड्स, वर्मी कंपोस्ट में दो से तीन परसेंट अकेली नाइट्रोजन पाई जाती है, जिसकी वजह से पौधा काफ़ी हरा भरा बना रहता है। और इसमें दो परसेंट ही सल्फ़र भी पाया जाता है, जिससे पौधे की जड़ें काफ़ी मजबूत रहती हैं। इसके अलावा इसमें पोटेशियम भी पाया जाता है। और अगर सीवीड फर्टिलाइज़र की बात करें तो फ्रेंड्स, इसमें जो पाया जाता है वो किसी दूसरी फर्टिलाइज़र्स में नहीं पाया जाता है, क्योंकि इसमें बहुत माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि potassium, calcium, manganese, iron, zinc, iodine के अलावा और भी ऐसे बहुत से विटामिन्स तथा मिनरल्स पाए जाते हैं जो किसी दूसरी फर्टिलाइज़र में नहीं होते हैं। तो अगर इसका पौधे पर रेगुलर यूज़ किया जाता है तो वो पौधे में काफ़ी हमारे अच्छी ग्रोथ होती है, साथ में वो पौधा काफ़ी स्वस्थ भी रहता है। इस पौधे की जड़ें ज़्यादा नीचे तक नहीं जाती हैं, इसलिए आठ इंच के गमले में या फिर हैंगिंग प्लांटर में ये काफ़ी अच्छी तरीके से पौधा ग्रोथ करता है। और फ्रेंड्स, अगर इसकी कटिंग आप लगाना चाहते हैं तो लगाने का सबसे जो बेस्ट समय होता है वो अभी चल रहा है, फरवरी और मार्च का होता है। और अगर आप बरसात के सीज़न में लगाना चाहते हैं तो आप जून से अगस्त के बीच में लगा सकते हैं। ज़्यादा जब गर्मी पड़ती है उस समय इसकी कटिंग ग्रो नहीं होती है। तो अगर इन सब बातों का ध्यान रखा जाता है तो हम लोगों का जेट प्लांट काफ़ी अच्छी तरीके से और लंबे समय तक हरा भरा बना रहेगा। फ्रेंड्स, बताना भूल गई कि जेट प्लांट को बोनसाई के रूप में भी तैयार किया जा सकता है और देखने में ये बोनसाई के रूप में काफ़ी खूबसूरत लगता है।